हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी सभी फिंगर्स नज़र आ रही हैं। खासतौर पर इनकी सूर्य फिंगर को अगर देखा जाए तो यह बहुत अच्छी लेंथ में है। सूर्य फिंगर की जो लंबाई है यहाँ पर वो इनकी इंडेक्स फिंगर से भी थोड़ी ज़्यादा नज़र आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव होते हैं, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ इनके भीतर रहती हैं। लेकिन साथ ही साथ जिन लोगों की सूर्य फिंगर ज़्यादा लेंथ में होती है ऐसे व्यक्ति थोड़े से रिस्क टेकर भी होते हैं। जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले बैठते हैं। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी ऐसे व्यक्ति रुचि ले सकते हैं। अगर हम देखें इनकी शनि फिंगर को, बहुत ही अच्छी लंबाई में शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट नजर आ रही है। इस तरह की थिक और स्ट्रेट शनि फिंगर का होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति बहुत ही मेहनती होगा, डिसिप्लिन्ड होगा और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफी अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब रहेगा। अगर हम इनकी इंडेक्स फिंगर को देखें तो आप देखेंगे यह फिंगर बहुत ही अच्छी लंबाई में है। भले ही यह फिंगर हमें सूर्य फिंगर के मुकाबले थोड़ी सी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन अगर इंडिपेंडेंटली देखा जाए तो यह फिंगर बिल्कुल भी वीक नहीं है, काफी थिक है। यहां से आप देख सकते हैं थिकनेस को, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं जिनकी यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो। ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज बहुत अच्छी होती हैं। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं और ज्ञानवान होते हैं। तो ओवरऑल तीनों फिंगर्स बहुत थिक और बहुत अच्छी लंबाई में नजर आ रही हैं। मरकरी फिंगर को देखा जाए तो यह फिंगर लेंथ में इनकी सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज को भी क्रॉस करती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स एक्सीलेंट रहते हैं। और इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ साथ स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन भी देता है और ऐसे व्यक्ति की कैलकुलेशंस भी काफी बेहतर देखी जा सकती हैं। फिंगर्स के बीच में कुछ हल्के गैप्स मौजूद हैं, जिनकी वजह से नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है। इन एरियाज में आप देख सकते हैं आपको हल्के गैप्स मेंटेन्ड होते नजर आएंगे, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफ़ी इंडिपेंडेंट होते हैं, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव भी इनकी वजह से रह सकता है। और अगर हम देखें इनकी फिंगर्स काफ़ी हाई सेट हैं, ये तीनों फिंगर्स तो बहुत ही हाई सेट हैं, जबकि जो मरकरी फिंगर है ये थोड़ी सी लो सेट है। आप देख सकते हैं बाकी फिंगर्स के मुकाबले यह फिंगर काफ़ी नीचे से शुरू हो रही है, जबकि बाकी की तीनों फिंगर्स काफ़ी ऊंचाई से शुरू हो रही हैं। इस तरह की लो सेट फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी शाई रह सकती है, ऐसे व्यक्ति की नेचर थोड़ी हेजिटेशन वाली रहने की संभावनाएं भी रहेंगी। ओवरऑल यहाँ पर काफ़ी पॉजिटिव फिंगर्स नजर आ रही हैं। सभी फिंगर्स पर बारीक इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं भी आप देख पाएंगे जो व्यक्ति को मिलनसार स्वभाव का बनाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी माउंट है और बृहस्पति माउंट है, ये दोनों एरियाज काफी उठे हुए हैं। इन दोनों माउंट्स का उभरा हुआ होना बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देता है, जबकि इनका सूर्य पर्वत और शनि पर्वत बिल्कुल फ्लैट और हल्के से दबते हुए भी यहाँ पर नजर आ रहे हैं। चलिए पहले बात कर लेते हैं इनके मरकरी माउंट की। तो आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी का जो एरिया है काफी उभरा हुआ है। इसके साथ साथ इस माउंट के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं जो बहुत ही बारीक हैं, कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख पाएंगे इनके बुध पर्वत के ऊपर। इस तरह की रेखाओं को हीलिंग लाइंस कहा जाता है और जिन लोगों की हथेली पर इस एरिया पर ऐसी खड़ी रेखाएं मौजूद होती हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छे सलाहकार हो सकते हैं, काफी अच्छे कंसल्टेंट बन सकते हैं, लोगों की हेल्प करने की प्रवृत्ति इनके भीतर रहती है। ऐसे व्यक्ति किसी ना किसी तरह से दूसरों की मदद जरूर करते हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत इनके भीतर रहती है। इसके अलावा मरकरी फिंगर का अच्छी लंबाई में होना, मरकरी माउंट का प्रोमिनेंट होना नेटिव को शार्प माइंड देता है। ऐसे व्यक्ति अपने कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से भी लाइफ में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। सूर्य पर्वत की बात की जाए तो आप यहां पर देखेंगे सूर्य माउंट हल्का सा दबता हुआ इस एरिया से आपको नजर आएगा। सूर्य माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव को यश मिलने में कमी अपने जीवन में महसूस हो सकती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, कितनी भी मदद कर लें, बदले में कोई अप्रिसिएशन नहीं मिल पाती, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। तो कुछ इस तरह की कमी रह सकती है, जबकि सूर्य रेखा इनके हाथ में मौजूद है जो थोड़ी सी ब्रोकन जरूर है, लेकिन हाथ में सूर्य रेखा का होना नेटिव की क्रिएटिव नेचर को और साथ ही साथ एक अच्छे सोशल सर्कल को दर्शाती है। इस सूर्य रेखा में कुछ बीच में ब्रेक्स नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से इमेज में अप्स एंड डाउन्स का सामना भी व्यक्ति को करना पड़ता है। लेकिन ऐसे व्यक्ति लेटर एज में पहुंचकर एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में और बहुत अच्छी रिकॉग्निशन समाज में बना पाने में भी कामयाब हो जाते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर इनके शनि पर्वत की, तो यह एरिया आपको बिल्कुल फ्लैट नजर आएगा। शनि माउंट अगर उभरा हुआ हो और लंबी शनि रेखा, जिसको हम भाग्य रेखा भी कहते हैं, वो भी हाथ में मौजूद हो, तो नेटिव को बिना मेहनत के धन मिल जाता है। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत जिस तरह से माउंट आप यहाँ पर देखेंगे यह बिल्कुल फ्लैट है, शनि रेखा में कुछ ओवरलैपिंग्स भी नजर आ रही हैं, जिस वजह से ऐसे व्यक्ति को जीवन में काफी मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ा संघर्ष इनके जीवन में अधिक रहता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि एक लंबी भाग्य रेखा भी इनके हाथ में मौजूद है। भाग्य रेखा का होना नेटिव को अच्छी प्रोग्रेस दिलवाता है। आप देख सकते हैं यहां से शुरू होने वाली रेखा इस एरिया में जाकर कुछ इस तरह से थोड़ा सा शिफ्ट ले रही है और यह रेखा आगे भी कंटिन्यू हो रही है और कुछ इस तरह की एक लैडर टाइप की फॉर्मेशन भी आपको इस एरिया पे बनती नजर आएगी। आप देख सकते हैं जो रेखाएं यहाँ पर आपको शनि पर्वत के बिल्कुल ऊपर नजर आ रही हैं, ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को लेटर एज में लाभ देता है। ऐसे व्यक्ति के पास इनकम के एक से अधिक सोर्स ओल्ड एज तक बन जाते हैं और शनि रेखा का बीच-बीच में से ओवरलैप होकर चलना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ेगा। और खास तौर पर यहां से जो रेखा शिफ्ट लेकर ऊपर की तरफ बढ़ रही है यह लगभग 30 के आसपास की एज को दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में 30 की एज के बाद काफी अच्छी तरक्की के संकेत भी यह रेखा दर्शाती हुई नजर आ रही है। अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे गुरु पर्वत का जो एरिया है उठा हुआ नजर आ रहा है। इस माउंट के ऊपर एक क्रॉस का चिन्ह इस एरिया में बनता हुआ आपको नजर आएगा। यही एक ऐसा पर्वत है जिसके ऊपर क्रॉस का बनना शुभ माना जाता है। इसके अलावा हथेली में कहीं पर भी क्रॉस बनता है तो उसका कुछ ना कुछ अशुभ फल जरूर होता है। गुरु पर्वत के ऊपर क्रॉस का बनना नेटिव को नॉलेजेबल बनाता है, ऐसे व्यक्ति को फैमिली का सुख भी मिल पाता है और ऐसा व्यक्ति बहुत ही ज्ञानवान होता है। जिन लोगों के इस एरिया पर क्रॉस का चिन्ह होता है ऐसे व्यक्ति कुछ ना कुछ धार्मिक कार्य जीवन में जरूर करते हैं और एजुकेशन के जरिए, शिक्षा के माध्यम से लोगों की हेल्प कर सकते हैं। एक अच्छे शिक्षक बनने के गुण भी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहते हैं जिनके इस एरिया पर, बृहस्पति के एरिया पर इस तरह का क्रॉस का चिन्ह मौजूद हो। उसके साथ साथ आप यहाँ पर देखेंगे आपको इनके अंगूठे के ऊपर एक आंख जैसी आकृति बनती हुई नजर आएगी। इस तरह की शेप का यहाँ पर बनना बुद्धाज आई कहलाता है। अंगूठे के इस एरिया पर ऐसा चिन्ह बनना नेटिव की काफी स्ट्रॉन्ग सिक्स सेंस को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति की पूर्व अनुमान लगाने की जो क्षमता है बहुत ही बेहतरीन होती है। आने वाली घटनाओं का पहले से ही इन्हें ज्ञान हो सकता है, पहले से अनुभूति हो सकती है और ऐसे व्यक्ति जो इनकी सिक्स सेंस है वो इन्हें कुछ भी गलत कार्य करने से भी रोकती है। इस तरह का जो चिन्ह है व्यक्ति को बहुत ही आदर्शवादी बनाता है। ऐसे व्यक्ति बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के भी होते हैं। अगर हम देखें इनकी हार्ट लाइन को तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है बिल्कुल स्ट्रेट चलती हुई, और सीधा बृहस्पति पर्वत को टच करती है। काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इस तरह की रेखा की वजह से बनती है। ऐसी सीधी रेखा का होना नेटिव को लाइफ में प्रैक्टिकल माइंडेड बनाता है और बृहस्पति माउंट तक इस रेखा का पहुँच जाना यह दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति काफी आदर्शवादी प्रवृत्ति के होते हैं। और आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन पर इस एरिया में चलकर हल्का सा आइलैंड बनता है और कुछ इस तरह की छोटी-छोटी ब्रांचेस आपको नजर आएँगी। यह जो एज रहती है 50 के बाद की एज में इस तरह की ब्रांचेस नजर आ रही हैं, जिस वजह से लेटर एज में चलकर कुछ ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें होना, कोलेस्ट्रॉल जैसी दिक्कतें होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं अगर हार्ट लाइन पर कोई भी इस तरह की डाउनवर्ड ब्रांचेस नजर आए। अदरवाइज ओवरऑल हार्ट की लाइन यहाँ पर काफी बेहतर नजर आ रही है। अगर हम बात करें इनकी माइंड लाइन की तो आप यहाँ पर देखेंगे माइंड की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है, काफी अच्छी लंबाई में है, लेकिन इस रेखा के बिल्कुल इस एरिया पे आपको एक आइलैंड का साइन बनता हुआ नजर आएगा। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा किस तरह से आइलैंड का चिन्ह बनता है। जब यह रेखा दो भागों में बटकर फिर से जुड़ जाती है तो इसको हम आइलैंड का साइन कहते हैं। किसी भी लाइन के ऊपर, किसी भी रेखा के ऊपर इस तरह का आइलैंड का चिन्ह बनना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। माइंड लाइन के ऊपर इस तरह का संकेत बनना लगभग इन्हें 35 और 36 के आसपास की एज में थोड़ा स्ट्रेस दे सकता है, थोड़ा तनाव रहने की संभावनाएँ 35-36 वर्ष के आसपास की एज में इन्हें हो सकती हैं। Overall mind line medium size की है, जिस वजह से मेमोरी अच्छी रहेगी और ऐसे व्यक्ति काफी प्रैक्टिकल होते हैं और बहुत जल्दी लाइफ में मूव ऑन करने की काबिलियत रखते हैं। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहाँ पर देखेंगे जो लाइफ लाइन है लगभग 75 के आसपास की एज को इंडिकेट करती हुई यहाँ से शुरू होने वाली इनकी लाइफ लाइन इस एरिया तक पहुँचती हुई, इसमें कुछ बारीक ब्रांचेस इस तरह से चंद्र पर्वत की तरफ मूव करती हुई, इस तरह की ब्रांचेस का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लंबी दूरी की यात्राएँ करने का मौका अपने जीवन में मिलेगा। विदेश यात्राएँ करने की चांसेस भी इस तरह की रेखाओं की वजह से बढ़ते हैं। और ओवरऑल अगर हम इनकी लाइफ लाइन पर बनने वाले ऑफशूट्स को देखें तो आपको बहुत ही छोटी-छोटी ऐसी ब्रांचेस इनकी लाइफ लाइन पर कई जगह पर नजर आएँगी। इस तरह की छोटी-छोटी ब्रांचेस का, छोटे-छोटे ऑफशूट्स का ऊपर की तरफ चलना एक बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। ऐसी रेखाएँ होने से नेटिव को लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की मिलने की चांसेस रहते हैं। अगर हम देखें यहाँ पर एक बारीक रेखा इस तरह की, जिसे हम मंगल की रेखा भी कहते हैं, आपको नजर आएगी। मंगल रेखा का यहाँ पर मौजूद होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफी बेहतर रहने वाला है और इस तरह की रेखा होने से नेटिव प्रॉपर्टी बना पाने के मामले में भी काफी लकी रहते हैं, अपने जीवन में काफी अच्छी प्रॉपर्टी ऐसे व्यक्ति बना पाते हैं। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की तो आप देख सकते हैं उभरा हुआ वीनस का एरिया आपको नजर आएगा।
जिस वजह से थोड़ा खर्चीला स्वभाव ऐसे व्यक्ति का रह सकता है, लेकिन साथ ही साथ एक प्रोमिनेंट वीनस माउंट का होना यह भी बताता है कि नेटिव को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलेंगी। बहुत ही बारीक रेखाएं आपको इस तरह से इस पर्वत के ऊपर चलती हुई नजर आएंगी, जिसकी वजह से नेटिव को जीवन में अपने रिलेशनशिप्स को लेकर कुछ ना कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मैरिड लाइफ में कुछ इंस्टेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के रह सकती है इन रेखाओं के होने की वजह से। अगर हम चंद्र पर्वत की बात करते हैं तो यह एरिया काफी अच्छा नजर आ रहा है। मून माउंट से ऐसी बारीक रेखाओं का ऊपर की तरफ उठना इंडिकेट करता है कि नेटिव जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं करेगा, लेकिन साथ ही साथ इस पर्वत के ऊपर काफी अधिक रेखाएं होने से थोड़ी एंग्जाइटी और स्ट्रेस की संभावनाएं भी जीवन में बनी रहती हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।